आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
आइए प्रस्तुत गद्यांश को पढ़ते हैं। सेवा सदन के उपरांत सन 1920 में प्रेमचंद्र का उपन्यास वरदान प्रकाशित हुआ, किंतु यह उपन्यास न तो सेवा सदन की भाव-भंगिमा का स्पर्श कर सका, इसने न वह उष्णता थी और न ही वैचारिक स्पष्टता। ऐसा लगता था कि सेवासदन लिखने के बाद प्रेमचंद ने इस उपन्यास का सृजन किया है। जो वैचारिक प्रौढ़ता सेवासदन में उसका अल्पांश भी वरदान में नहीं है। उपन्यास का अधिकांश कथा में क्रमशः कृत्रिमता बढ़ती ही चली गई और कल्पना की अतिशयता में मूल कथानक को ही अस्त व्यस्त कर दिया। निःसन्देह वरदान प्रेमचंद्र की एक दुर्बल कृति है। वरदान में प्रकाशन के ठीक एक वर्ष बाद 1921 में प्रेमचंद्र का प्रेमाश्रय प्रकाश में आया। प्रेमाश्रय में प्रायः उन सभी दोषों का अभाव है जिसके कारण वरदान एक अशक्त उपन्यास बनकर रह गया। इस उपन्यास के माध्यम से जमींदार कृषकों और संघर्ष पहली बार भारतीय समाज के सामने इतना खुलकर और उभर कर स्पष्ट कर आया कि प्रेमचंद्र की कला भी सम्भवतः पहली बार प्रौढ़तर रूप से प्रकट हुई। इलाचंद्र की कला भी संभवतः पहली बार प्रौढ़तर रूप से प्रकट हुई। इलाचंद्र जोशी एवं श्री अवध उपाध्याय जैसे प्रेमचंद्र के प्रारंभिक आलोचकों ने इस उपन्यास को यद्यपि तीखी आलोचना की, किंतु आलोचकों की आलोचना से कोई कृति अपनी महानता खो नहीं देती। जो सामाजिक सच था, प्रेमचंद ने उसकी अभिव्यक्ति दी है और सच की आलोचना करना भी सच सच ही रहता है। इस उपन्यास की कथा क्षेत्र प्रेमचंद्र के अब तक प्रकाशित उपन्यासों में सर्वाधिक विस्तृत था। भिन्न भिन्न जीवन पक्षों का अत्यधिक सूक्ष्म चित्र प्रेमचंद ने इस उपन्यास में प्रस्तुत किया। इस रचना में उपन्यास ने शोषक और शोषित के जिन संघर्षों को चित्रित किया, वह अत्यंत सजीव और रोमांचक हैं। लेखक ने इसमें कहीं कहीं पर बड़े संयत दृष्टिकोण से ग्राम्य जीवन की विडंबनाओं का चित्रण किया है। भारतीय ग्रामीण को समाज की चिंताजनक स्थिति की पृष्ठभूमि में उपन्यास के लेखकों ने विशेष रूप से ग्राम्य जीवन की समस्याओं पर ही विचार किया है। किसानों की दयनीय स्थिति का चित्रण और जमींदारों का वर्णन करते हुए लेखक ने ग्राम सुधार के लिए उपायों पर विचार किया और यह कहना असंगत न होगा कि उसके लिए लेखक को गांधीवादी आदर्शवाद का आश्रय लेना पड़ा। सभी शोषकों का अंततः हृदय परिवर्तन कराया जाता है, किंतु यहाँ पर यह उल्लेखनीय है कि इस उपन्यास में प्रेमचंद जी ने आदर्शवादिता अपेक्षाकृत व्यवहारिक और विश्वसनीय मोड़ लेती है। लेखक की सहानुभूति कृषकों के साथ होते हुए भी व्यापक है, अतः वे अपराध और अन्याय को आधिकारिक निंदित, उपहासित व दंडित करते करके उनका सुधार और परिष्कार करते हैं।
प्रेमचंद्र की, प्रेमचंद्र में उद्देश्य उसका सर्वस्व था। यदि कथा वस्तु संग्रहण पर लेखन ने तनिक भी ध्यान रखा होता तो निसंदेह यह कृति गोदान से कम महत्वपूर्ण नहीं होती। यद्यपि आज भी कल्पित आलोचक प्रेमाश्रय को गोदान से श्रेष्ठ मानते हैं। प्रेमचंद्र किस उपन्यास की कल्पना एवं कृत्रिमता की अधिकता है? प्रेमचंद्र के किस उपन्यास में कल्पना और कृत्रिमता का, कल्पना और कृत्रिमता का अधिकता अधिकता है? उपन्यास तो आइए देखते हैं इसका विकल्प क्या है। गोदान, प्रेमचंद्र, गोदान, वरदान, प्रेमाश्रय और सेवा सदन। तो प्रेमचंद्र रचित द्वारा रचित वरदान, प्रेमचंद्र द्वारा रचित वरदान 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 कृति में, वरदान कृति में कल्पना एवं कृत्रिमता की अधिकता है। कल्पना और कल्पना और कृत्रिमता की अधिकता है और कृत्रिमता की अधिकता है। अतः विकल्प बी हमारा सही उत्तर होगा। विकल्प बी वरदान। धन्यवाद।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।